नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल में आपका स्वाद करेंगे कि अगर आप भी मटके का पानी पीने से क्या फायदा होता है इसके बारे में अगर आप जान लोगे तो आप फ्रिच का पानी पीना छोड़ दोगे तो दोस्तों मटके का पानी जितना ठंडा और सुकुन दायक लगता है स्वास्त के लिए भी उतना ही फायदे मन भी होता है अब भी कुछ परिवार के इस परंप्रा का पालन करते हैं और रेफ्रिजेटर के उप्योग करने का बजाए मिट्टी के बरतनों में पानी रखना ज उसमें मिट्टी के गुण आ जाते हैं इसलिए घड़े में रखा पानी स्वास्त के लिए फायदे मत होता है अभी बात करें तो शारीत प्रक्रित के लिए मिट्टी में शारीय है तो यह शरीर में पी-एच संतुलन बनाए रखने में मदद करती है इसका कारण यह है कि मान अपके का पानी पीने से एसेडीडी और पेट का दर से रहात मिलती है तो दोस्तों दूसरी बात कीज़े तो हानिकारक रसायनों को डर भी नहीं जैसे कुछ भी केमिकल होते हैं वैसे आपको प्लास्टी के बॉटल में पानी रख रहे है तो कुछ न कुछ आपको डर लगा प्लास्टी की बॉटल में एक शक्ति साली जहरीला रसायन बीपे के कारण अंतस्त्रावी व्याधन का डर होता है जो मिट्टी के बरतनों में नहीं होता मिट्टी के बरतन में प्रदोशन की संभावना लग भग अनुपस्तित होती है मिट्टी के बरतनों में पानी भंडा प्रिज का पानी पीने में ठंडा हो सकता है और प्लास्टिक का बोतलन में बाहर रखा पानी बहुत गर्म होता है मिट्टी के मत्के में पानी प्यास बुझाने के लिए मिट्टी का गुणों से भरपूर होता है फ्रिज का पानी पीने से गला खराब होने का समयत कई तरह की परशानिया आ सकती है लेकिन मटके का पानी पीने से प्यास भी खतम होगी और कई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा अब चौती बात कीज़ा तो पाचन क्रिया होती है वो आपको तंदरुस सकती है और हमेसा फायदा करता है इसके मिट्टी के जो घड़े का पानी पीना सेहत के लिए फायदे मन्द है इसका तापमान सामाने से थोड़ा ही कम होता है जो ठंड़क तो देता ही है ये पाचन की क्रिया को बहतर बनाने में मदद करता है इससे पीने से शरीर में टेस्टरॉइन का स्थर भी बढ़ता है और पांचवी बात की जट फायदे की मेटाबलिजम में सुधा दोस्तों मिट्टी के बरतन में जमा पानी शरीर के प्राक्रतिक मेटाबलिजम प्राणनी को बढ़ावा मिलती है इसके कारण यह है कि यह पानी किसी भी प्राकार के रसाइनी घटकों के संपक में नहीं आता है अब छटी बात की तो कब्ज और गला खराब इसमें भी आपको यह मटके का पानी बहुत ही फायदा करता है फ्रीज के पानी में अपेक्षा यह अधिक फायदे मत है क्योंकि इस पानी में कब्ज और गला खराब होने का जैसी समस्या का कोई चांसी नहीं है इसके अलवा मटके का पानी ही सही माइने में शरी को ठंड़क देता है साथ फायदे की बात की तो विशा परदातों को डर नहीं मतके का पानी पीने का एक सबसे बड़ा फायदा यह है की इसमें किसी भी तरह का जहरीले रसाइनों का डर नहीं होता प्लास्टिक की बुटला में क्या होता दोस्तों की उसमें जहरीले याश विशेले शक्तिशाली, जहरीले रसायन का भी बीपे का कोई भी डर बना रहता है इस पानी में दोशित होने के आशंका नहीं रहती है वहीं मिट्टी सभी विशल परदातों को सोक लेते हैं जिनें गर्मियों में खटी धकार और अपच की समस्या रहती है वो मट्के के पानी पीने से ठीक हो जाता है अब आट फी बात कीजिए तो हीलिंग घुर से बरपूर हीलिंग पाउर ताप जानते हैं जो अंदर से आपको ठीक करें और मजबूत करें मिट्टी के मट्के में हीलिंग यानि उपचार के गुण होते हैं ऐसे हैं इसलिए हैं क्योंकि मिट्टी का इस्तमाल विभिन प्रकार के खनीजो और विदुत चुम्बिक्य उर्जा में बरतन बनाने के लिए किया जाता है जबकि बरतन में पानी भर जाता है और फिर पिया जाता है तो लाप शरी को स्ताने नजदित होता है तो दोस्तों मैंने कुछ पॉइंट्स बता हैं कि मिट्टी के बरतन में पानी पीने से ये फाइदा है तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना मैं चैनल को सब्सक्राइब करना है धन्यवाद जय हिंद